नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं उस शेयर की जिससे आप कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा एक ट्रेडर्स की जो पूरा एक ग्रुप है वो इस शेयर से जुड़ा हुआ होगा। मैं बात कर रहा हूँ MCX की। MCX का शेयर पिछले कुछ दिनों से काफ़ी तेज़ी में था और इस पर थोड़ी सी एक हम एक थोड़ा कंसोलिडेशन फेज़ अभी चल रहा है, पर उस फेज़ में भी हमने कुछ इसमें इंडिकेशन ऐसे देखे हैं कि अब आपको क्यों इस शेयर को ख़रीदना चाहिए, उसे लेकर अब हम बात करते हैं। देखिए दोस्तों, अभी इसका जो करंट प्राइस है वो है सत्रह सौ पंद्रह रुपये। पर बात को आगे बढ़ाने से पहले सबसे पहले हम शुरू करते हैं इकतीस तारीख को जिस तरीके का इसमें हमने ट्रेड देखा। मार्केट ओपन हुआ, ओपन होते ही उसमें एक बिल्कुल डल ट्रेडिंग चली, मतलब वॉल्यूम ही गायब थे जिस तरीके से। सडनली एक मोमेंट आया ऊपर का, थोड़ा सा करेक्ट होना शुरू हुआ और एंड होते होते ये बहुत एक ज़बरदस्त जंप लगाकर सत्रह सौ पंद्रह पे अपना लास्ट ट्रेडेड प्राइस करके क्लोज हो गया। तो कुछ इस तरीके का हमने इसमें एक ट्रेंड देखा है। अब उस ट्रेंड में पाँच मिनट के चार्ट पे ये ट्रेंड है अभी हमारा। थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, पंद्रह मिनट की तरफ हम चलते हैं। यहाँ भी अगर आप देखेंगे तो इसमें चौदह सौ पचास तक के लेवल से, ये बात ज़्यादा पुरानी नहीं है, ये बात है पच्चीस छब्बीस तारीख की, तब से लेकर अभी तक इसमें एक ऊपर की तरफ एक ट्रेंड बना हुआ था। उनतीस तारीख से इसमें थोड़ी सी करेक्शन आई और फाइनली इसमें फिर से एक थोड़ी जंप आई है। तो अगर आप इसका थोड़ा एक ट्रेंड समझना चाहेंगे तो ये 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 इस तरीके का इसमें एक फॉर्मेशन बन रहा है। जैसे अगर मैं यहाँ बिना कैंडल स्टिक के बनाऊँ तो इस तरीके का, ठीक है। अब ये तो एक चीज़ हुई जो हमें पंद्रह मिनट पे नज़र आ रही है। थोड़ा सा और आगे हम बढ़ते हैं एक घंटे की तरफ। यहाँ अगर आप देखेंगे तो over a period of time, मतलब आ, ये मैं बात करता हूँ यहाँ जून के इस टाइम से, जब ये साढ़े बारह सौ के आसपास था, तब से अगर हम देखेंगे कि मार्केट धीरे धीरे साइडवेज अप ट्रेंड में ट्रेड कर रहा था, साइडवेज और धीरे धीरे ऊपर जा रहा है। फाइनली इसने ये जंप को काफ़ी तेज़ करना शुरू कर दिया और अभी ये सत्रह सौ पंद्रह पर है। एक घंटे पर भी हमें काफ़ी अच्छी एक तेज़ी नज़र आ रही है। चार घंटे की तरफ हम चलते हैं। यहाँ भी आपको देखते ही समझ में आ रहा होगा, यहाँ तो और ज़्यादा नीचे के प्राइस थे अप्रैल में और मार्केट में एक तेज़ी आती चली गई। देखिए MCX जो है वो वो शेयर है जो आपको चार्ट्स पे भी देखकर समझ में आ रहा होगा, मार्केट में धीरे धीरे कितनी एक यहाँ से भी अगर मैं बात करूँ, यहाँ से लेकर यहाँ तक आपको कहीं भी ऐसा नहीं लगेगा कि मार्केट में एक डाउन साइड आनी शुरू हो गई है। थोड़ी थोड़ी करेक्शन ज़रूर आई है, पर डाउन साइड जैसा कहीं नहीं लगेगा। ठीक है, ये इस तरीके का ट्रेंड जब होता है तो वो उस पर्टिकुलर स्टॉक की एक स्ट्रेंथ ही बताता है कि उसमें स्ट्रेंथ है, डाउन साइड कहीं नहीं है और धीरे धीरे इसमें बाइंग आ रही है। बायर्स जो हैं वो इसमें एग्रेसिवली एंटर कर रहे हैं, पर ये चीज़ आपको नज़र नहीं आती है एकदम से। आपके ही सामने सामने ये हज़ार रुपये से आज सत्रह सौ का हो गया, पर उस पर कभी भी आपने, अगर हम इस पीरियड को छोड़ दें, ज़रा सा ये पीरियड, इस पीरियड को छोड़ दें, तो आपने पूरे टाइम में ये ऑब्जर्व नहीं किया होगा कि इसमें इस तरीके की तेज़ी हमें देखने को मिल रही है। शायद आपकी नॉलेज में भी ना हो। ठीक है, और थोड़ा सा हम आगे चलते हैं, डेली चार्ट्स की तरफ चलते हैं। यहाँ आप देखेंगे तो यहाँ आपको आप यहाँ आपको बहुत सारी चीज़ें क्लियर होंगी। पहली चीज़ कि ये अपने पूरे इस पीरियड में, ये पूरा का पूरा जो टाइम पीरियड है, ये इस पूरे टाइम पीरियड में अपने हाई पर ट्रेड कर रहा है। ठीक है, और थोड़ा सा आगे चलते हैं वीकली चार्ट्स पे। वीकली चार्ट्स पे भी सेम चीज़ आपको नज़र आएगी। इस तरीके का इसमें एक फॉर्मेशन बना था, डाउन साइड आई, सपोर्ट मिला और ज़्यादा जंप से ये ऊपर की तरफ बढ़ा है। ठीक है, मंथली चार्ट्स पे चलते हैं। यहाँ पर तो आपको सारी सारा का सारा एक व्यू क्लियर हो जाएगा। मंथली चार्ट्स पर हम देख रहे हैं कि ये अपने ऑल टाइम हाई पर ट्रेड कर रहा है। जो इसका हाई लगा था 2013 के आसपास, वो भी इसने ब्रेक कर दिया और उसके ऊपर इसने अपनी क्लोजिंग सेटल करी है। ये मैं मंथली क्लोजिंग की ही बात कर रहा हूँ। देखिए इस शेयर इस पर्टिकुलर शेयर के बारे में ब्रेक तो इसने पहले ही कर दिया था, तीन चार दिन पहले, पर मैंने इस शेयर को डिस्कस इसलिए नहीं करा था, मैं वेट कर रहा था कि इकतीस तारीख बीत जाए, उस दिन का ट्रेड सेटल हो जाए और उसके बाद हम देखेंगे कि ये कहाँ पर क्लोज होता है। इसने क्लोजिंग दिखाई है अपने ऑल टाइम हाई को ब्रेक करके। अगर ये यहाँ कहीं क्लोज होता, 1600 के भी थोड़ा सा और नीचे, मान लीजिए ये यहाँ सेटल हो जाता, जो इसमें लास्ट ट्रेडिंग डे में जो बाइंग आई है वो बाइंग की जगह थोड़ी सी अगर सेलिंग आ जाती तो शायद ये शेयर मैं अपनी रिकमेंडेशन में भी ना रखता। तो बहुत ही एक अच्छी स्ट्रेंथ है इस शेयर में। आप देखिए, मैं जनरली इंट्रा स्टॉक्स में मैं इंट्राडे वाले शेयर्स डिस्कस नहीं करता, पर मैं इंट्राडे में आपको इन स्टॉक्स को देख के एक हेल्प ज़रूर मिलती है कि आप जितनी भी ट्रेड लें इसमें शॉर्ट सेलिंग के बिल्कुल ना लें, क्योंकि आपको अगर ट्रेंड क्लियर होगा ना तो सिर्फ इसी वजह से, क्योंकि आपको ट्रेंड क्लियर है, तो आप सेलिंग का स्टॉक लेने, सेलिंग का ट्रेड लेने से बचेंगे और बाइंग का आप ट्रेड लेंगे, और वो आ, वो ट्रेड आपके लिए ऑटोमेटिकली चांसेस ये होंगे कि सेवेंटी परसेंट आपके फेवर में जाएगा और थर्टी परसेंट आपके अगेंस्ट जाएगा, सिर्फ इसी वजह से क्योंकि आपको ट्रेंड क्लियर है। तो मैं आपसे यही कहूँगा कि इस पर्टिकुलर शेयर में अगर आप कुछ भी आप शॉर्ट सेलिंग का सोचते हैं तो वो आपके अगेंस्ट जाने के ज़्यादा चांस रहेंगे। और एक चीज़ और होती है कि मार्केट, जब भी हम मार्केट के अगेंस्ट ट्रेड करते हैं ना, तो मार्केट उस साइड ज़्यादा सस्टेन नहीं करता। इसका मैं एक, एक एग्जांपल देता हूँ आपको। मान लीजिए ट्रेंड ऊपर का है, ट्रेंड ऊपर का है, इस तरीके से एक मूवमेंट आ रही है, आपने यहाँ पर बेच दिया, मार्केट एकदम से गिरना शुरू हुआ, तो या तो आपको विद इन मिनट्स या विद इन आवर्स आपको एग्जिट कर जाना चाहिए, और बहुत ही ज़्यादा अगर उसने बड़े टाइम फ्रेम पे ये लेवल दिखाया तो मैक्सिमम आपको आज नहीं तो कल आपको एग्जिट कर जाना होगा और मार्केट यहाँ से बाउंस बहुत जल्दी कर जाएगा। ये चीज़ होती है कि हमें ट्रेंड नहीं पता, तब ये चीज़ होती है। अगर हमें ट्रेंड पता है तो इसी चार्ट को हम ले लेते हैं, मार्केट ऐसे गया, इस तरीके से आया, इस तरीके से फिर नीचे गया, और हम सेलिंग का ट्रेड लेंगे नहीं, मार्केट ऊपर जाएगा, हम वेट करेंगे, फिर ये वाला लेवल ब्रेक हो, ये लेवल ब्रेक होते ही हम यहाँ एंटर करेंगे। इस ट्रेड में आप क्या चीज़ नोटिस करेंगे कि मार्केट जो है वो ऊपर गया और फिर एकदम से फिर ये नीचे नहीं आएगा, भले ही से अगर नीचे भी आना हो। आप ये चीज़ नोट करेंगे कि ट्रेंड अगर ऊपर का है तो कितनी भी न्यूज़ आ जाए मार्केट में, एकदम से मोमेंटम सेलिंग का बन जाए, पर आपको यहाँ पर ही सस्टेन करता हुआ बहुत ज़्यादा देर तक मिल जाएगा। हो सकता है गिरने से पहले एक और हाई बना के गिरे, ठीक है, एक और हाई बनाएगा फिर गिरना शुरू होगा। इस तरीके के आप चीज़ें नोट करेंगे। आप अगर थोड़ा सा मार्केट को क्लोजली वॉच करते हैं तो ये चीज़ें आप नोट करेंगे। तो यही मैं आपको बता रहा हूँ कि इसमें आपको क्यों एंटर करना चाहिए। ट्रेंड ऊपर का है, आप इसमें इन्वेस्टमेंट कीजिए और इन्वेस्टमेंट का आपका टाइम होराइजन देखिए, जो मैं आपको बता रहा हूँ ना, वो मंथली चार्ट्स पे इसका मैंने देखा है। मेन जो इंडिकेशन है वो मंथली चार्ट्स पे मैंने मुझे देखने थे। बाइंग इसमें आई है, अगर आपको इसमें यहाँ इस लाइन से इस लाइन के बीच में कहीं भी ये आपको मिलता रहता है, ठीक है, वो आपका ये सारा का सारा जो एरिया है वो बाइंग का है। यहाँ पर बाइंग ही होगी इसकी। मार्केट में थोड़ा सा ऊपर थोड़ा सा नीचे जिस तरीके का भी एक ट्रेड चलता रहे, आपने सिर्फ और सिर्फ बाइंग करनी है। अगर आप सेलिंग में रहेंगे तो आप कहीं भी फंस सकते हैं, ठीक है। अब इसमें मैं आपको बताता हूँ, अगर आपका टाइम होराइजन दो महीने या उससे ज़्यादा का है, कम से कम दो महीने का, देखिए अगर मैं मंथली चार्ट्स ओपन कर लूँ, वन थ्री सेवन थ्री ये वाला पॉइंट लगभग, इसका आप स्टॉप लॉस लगाएंगे वन थ्री सेवन थ्री का, ये आपका स्टॉप लॉस लेवल होगा। आपको स्टॉप लॉस लेवल लग तो बहुत नीचे रहा होगा, पर हो सकता है अगर आप थोड़ा सा समझते हैं तो ये तीन सौ पॉइंट नीचे है लगभग, ठीक है, तीन सौ रुपये नीचे इसका स्टॉप लॉस है अभी के प्राइस से। पर मैं ये नहीं कह रहा कि आपको आप बिल्कुल इसी लेवल पे ख़रीद लो, आपको यहाँ से लेकर यहाँ तक की, बल्कि मैं ये कहता हूँ पंद्रह सौ रुपये तक की जो भी रेंज मिलती है आप उसमें आप बाइंग करें। और ये भी ना करें कि आप सारा का सारा पैसा इसी में लगा दें, एक ही बारी में लगा दें, एक ही जगह लगा दें, वो भी आपका एक गलत तरीके होगा इसमें एंटर करने का। मान लीजिए ये रेंज मैंने आपको रिकमेंड करी है और ये अभी यहाँ पर है, ये आपको यहाँ मिलता है, आप इसमें थोड़ा सा जितना आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं, सिर्फ MCX में आप जितना इन्वेस्ट करना करना चाहते हैं उसका सिर्फ थर्टी परसेंट आप इस टाइम आप इसमें इन्वेस्ट कीजिए। ये आपको यहाँ तक मिलता है तो आप इसमें इन्वेस्ट कीजिए, और अगर ये यहीं से टर्न मार जाता है वेल एंड गुड, आपका सिक्सटी परसेंट आपका इसमें प्राइस लग चुका है जो आप लगाना चाहते थे उसका, ठीक है। यहाँ आपने स्टॉप लॉस लगा रखा है यहाँ पर वन थ्री सेवन थ्री पर, ठीक है, ये यहीं से टर्न मार जाता है, आप इसे मुड़ के देखिए मत। इसमें जो ये मूवमेंट आएगी ऊपर की साइड में, फिर पहली चीज़ कि आपका स्टॉप लॉस लेवल भी यहाँ का हो जाएगा, ठीक है, जो मैं आपको रेंज बता रहा हूँ उस रेंज के लोअर एंड का हो जाएगा। और ये जैसे जैसे ऊपर जाएगा आप अपना स्टॉप लॉस उसी, उसी तरीके से रिवाइज कर पाएंगे। बाकी आपको शायद चिंता होगी, मेरे हिसाब से तो आपको तब भी खुश होना चाहिए, तब भी खुश होना चाहिए जो आपका फोर्टी परसेंट आप जो पैसा इसमें यूटिलाइज कर सकते थे वो आपने नहीं किया। ये आपके लिए खुशी की बात ये है कि आप रिस्क में बिल्कुल नहीं आए। वो बहुत बड़ी चीज़ होती है हमें मार्केट में कि हम रिस्क में एंटर नहीं किए और मार्केट हमारा टर्न करता रहा। अब मुझे पीछे देखने की ज़रूरत नहीं है। आज की डेट में मुझे इसमें तीस परसेंट का रिटर्न मिल रहा है अगर मैं अभी एग्जिट कर जाता हूँ, और नहीं करता तो मेरे लिए अभी मार्केट ऊपर ही जा रहा है और स्टॉप लॉस मैंने अपना बाइंग साइड पे लगा दिया जहाँ पर मैंने बाइंग की थी, तो मेरा इसमें लॉस कुछ नहीं है और मार्केट अगर मुझे और थोड़े टाइम के लिए मैं होल्ड करता हूँ तो मुझे प्रॉफिट ही दे के जाएगा। तो इस तरीके का आपका बाद में एक व्यू बन जाएगा। देखिए, आप एग्रेसिवली आप अगर ट्रेड करते भी हैं तो आपको को कहीं ना कहीं आपको डिसिप्लिन मेंटेन करना पड़ेगा। वो चीज़ें आपके लिए ज़रूरी हैं, वो चीज़ें आपके लिए इसलिए ज़रूरी हैं, आप अगर डिसिप्लिन कुछ नहीं बना रहे मार्केट में तो आज नहीं तो कल नहीं तो परसों या तो मार्केट आपको खुद उस डिसिप्लिन नेचर में ले आएगा या फिर मार्केट आपके सामने रह ही नहीं पाएगा कभी। ठीक है, आप समझ रहे हैं मैं जो कह रहा हूँ। तो इसलिए आपको कुछ रूल्स, कुछ गाइडलाइंस, कुछ डिसिप्लिन, इन सब चीज़ों को फॉलो करना ज़रूरी है। अभी अगर मैं आपसे ये पूछूं कि आप किस तरीके से ट्रेड करते हैं, आपके पास जवाब नहीं होगा। मतलब 50% वो ट्रेडर्स हैं जिनके पास जवाब नहीं होगा। कोई ये बोलेगा भैया हमें तो रोज़ के हज़ार रुपये बस मार्केट से निकालने हैं, ये निकाल के हमारा दिन ख़त्म, फिर हम अगले दिन देखते हैं। यार ऐसा हो सकता है कि आप रोज़ हज़ार रुपये निकाल लो? हज़ार छोड़ो, मैं आपको एक रुपये की गारंटी देता हूँ, आप एक रुपया निकाल लो मार्केट से रोज़, ऐसा हो सकता है? आप करके भी नहीं दिखा सकते। अगर इस तरीके से, अगर ये चीज़ इतनी ईजी होती ना, तो मार्केट में किसी को कहीं और जाने की ज़रूरत ना पड़ती मार्केट छोड़ के। हज़ार रुपये रोज़ के आते, तीस हज़ार रुपये तो मेरे वैसे ही आ रहे हैं, भूखमरी भारत से मिट चुकी होती। तो इस चीज़ को आप छोड़ दीजिए कि डेली आपको इतने मिलेंगे। ये डेली वाला जो कंसेप्ट होता है ना, वो कभी कामयाब नहीं होता। आपको सिर्फ एक ही चीज़ रखनी होगी कि आपने जहाँ एंट्री ली है, आप सही जगह आप स्टॉप लॉस मेंटेन करें और एक डिफाइंड टारगेट पे आप निकल जाएं, या आपका जो सफिशिएंट आपका जो अमाउंट होगा, मान लीजिए आपने 20% का सोचा हुआ है हर ट्रेड में 20% कमाने का, तो आप 20% वो ग्रोथ दिखा दे, आप एग्जिट कर जाइए, पर आपका जो एंट्री लेवल है, ठीक है, वो आपका ज़रूर सही होना चाहिए। ये चीज़ें मैटर करती हैं। दूसरा, आपका स्टॉप लॉस लेवल सही होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि मार्केट में एकदम से आपने आ, कोई चीज़ कहीं खरीद ली, मान लीजिए मैं आपसे ये बोलता हूँ कि आप 1686 पर इसे ख़रीद लीजिए और सिर्फ आपने इतना सुना, <coughs> ठीक है, और स्टॉप लॉस की कोई बात ही नहीं हुई, आपको ठीक लगा कि यार 1686 में 100 पॉइंट का स्टॉप लॉस लगाऊंगा, आपने 1586 पे आपने स्टॉप लॉस लगा दिया यहाँ पर, ठीक है, वो ट्रिगर कर गया और मार्केट यहाँ से बाउंस कर गया। आपको उस दिन और ज़्यादा ही लगेगा कि यार 100 पॉइंट मेरे बेकार चले गए, कॉल बेकार थी, सब कुछ बेकार था, आ, मार्केट बहुत बेकार है, ये सिर्फ जुआ है, इसके अलावा कुछ नहीं है। देखिए देखिए जुआ अगर होगा ना, तो मैं आपसे ये कहूँगा कि इस शेयर को आप सेल कीजिए, बाइंग कीजिए, आपको 50% चांस यही होंगे कि आपको लॉस हो जाएगा, आपको 50% चांस यही होंगे कि आपको प्रॉफिट हो जाएगा। और इन दोनों चीज़ों में भी आपके चार्जेस, टैक्सेस, ब्रोकरेज, ये सारी चीज़ और जाएगी, ठीक है। तो हर ट्रेड पे आप 100 ट्रेड करते हैं, आपको 50 में लॉस हुआ, 50 में आपको प्रॉफिट हुआ, और मान लीजिए एक एक रुपए का हुआ, तो भी आप घर लेके बहुत ही, मतलब घर लेके बोल रहा हूँ, घर से आप एक अच्छा अमाउंट पे कर रहे होंगे। 100 ट्रेड में आपने ब्रोकरेज दी, चार्जेस दिए, ड्यूटीज़ दी और टैक्सेस दिए, मतलब ये सारी चीज़ें आप पे कर रहे हैं और आपको मिला कुछ नहीं। ये होता है गैम्बलिंग। गैम्बलिंग ये नहीं है जो हम कर रहे हैं, इसमें हम एनालाइज कर रहे हैं किसी चीज़ को और उसका कोई बेस है।
ठीक है, मेरा एक व्यू था जो मैंने आपको बताया। MCX में आपको एक रेंज है जो मैं आपको बता रहा हूँ, इस रेंज से ये लगभग पंद्रह सौ रुपये का लेवल है और सोलह सौ अस्सी तक की रेंज में आप कहीं भी जहाँ आपको मिलता रहे आप बाइंग करते चलिए। और थर्टीन सेवेंटी थ्री का मेरे ख्याल से यहाँ कोई पॉइंट होगा, ये यहाँ का आप स्टॉप लॉस मेंटेन करके चलिए और आप होल्डिंग रखिए एटलीस्ट टू मंथ्स। ठीक है, दो महीने अगर आप होल्ड कर सकते हैं तो आप इसमें इन्वेस्ट कीजिए, अदरवाइज़ ये कोई ट्रेडिंग के लिए मैं नहीं कह रहा हूँ कि आपने एंटर किया, हो सकता है ये कल से ही मूव करना शुरू हो जाए, जिस तरीके का इसमें पैटर्न बना है उसके भी कोई बड़ी चीज बड़ी बात नहीं होगी, पर अगर कल से ये मूव करना शुरू हो जाता है और, और 25 से 30 परसेंट ये आपको बहुत जल्दी ये रिटर्न दे देता है तो आप इसमें एग्जिट कर जाइए। फिर आपको ना होल्डिंग रखनी है ना आपको स्टॉप लॉस का ध्यान रखना है, इतना मूव कर जाता है दो महीने से पहले पहले ही तो आप इसमें एग्जिट कर जाइए, फिर कोई मैटर नहीं है कि वो स्टॉक कहाँ जा रहा है कहाँ नहीं जा रहा। पर अगर आप लंबे टाइम के लिए सोच रहे हैं तो ये स्टॉक बहुत अच्छा है। ठीक है, तो ये था मेरा MCX पर आपको बताना कि इस स्टॉक में आप इन्वेस्ट कीजिए। और वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहें मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।